आज हम पढ़ेंगे reflection of light प्रकास का परावर्तन है सबसे पहले तो हम जानेंगे कि light क्या होता है और उसका परावर्तन होता है तो सबसे पहला टर्म को जानना है light प्रकास प्रकास क्या होता है प्रकास एक प्रकार की बीकीराण उर्जा होती है अगर इसके हम definition की बात करें कि प्रकास होता क्या है तो प्रकास एक प्रकार की बीकीराण उर्जा है जो हमारे द्रिष्टी ग्यान को जागरित करता है द्रिष्टी ग्यान को जागरित करने का क्या मतलब हो है कि हमारे जो आखें वो किसी वस्तु को देख तो सकते हैं बढ़ कब देखेंगी जब उस बस्टु पर राकास पड़ें तो जो प्राकास होता है प्रकास की जो चाल होती है, प्रकास की चाल निर्वात या वायू, निर्वात अथवा वायू, वायू, निर्वात अथवा वायू में 3 x 10 to the power 8 meter per second होती है, प्रकास की जो चाल होती है, निर्वात में कितना होता है, 3 x 10 to the power 8 meter per second, अब जो देखें, जब दोसरा है, दूसरा में क्या है, कि जो प्रकास होता है हमारा, वो जो होता है, एक बिद्यूत चुम्बकिय तरंग होता है, प्रकास बिद्यूत चुम्बकिय तरंग होता है, ठीक है, प्रकास एक बिद्यूत चुम्बकिय तरंग होता है, प्रकास के बारे में हमको जड़ा डिटेल नहीं जानना है, हलका फुलका जानना है, बस जड़ा सा, आपके सिले बच कही साब से, प्रकास, प्रकास दोहरी प्रकिर्ति, दोहरी प्रकिर्ति, प्रदर्शित करता है, प्रकास दोहरी प्रकिर्ति, प्रदर्शित करता है, ठीक प्रकास जो होता है दोहरी प्रकेर्टि परदर्शित करता है इसका क्या मतलब है कि जो प्रकास है इसके बारे में क्या कहा जाता है कि प्रकास क्या है तरंग है लेकिन प्रकास केवल तरंग नहीं होता है प्रकास का एक गुड़ और विशो होता है कि इस चीज का कड़ का यान तो प्रकास की जो है दोरी प्रकेति होती है उसके बद देखिया है हम यह कह रहे है कि प्रकास की चाल कितनी होती है तो आप उसको देखिया है अगर हम यह कहें कि कोई गाड़ी है वह 40 km प्रकास के रफ्तार से दोड़ी और आपके सामने से निकल गई ऐसे तेजी से तो आप क्या करेंगे उसको देखेंगे लेकिन कुछ टाइम के लिए लेकिन अगर वही गाड़ी 500 km प्रकास के चले तो साइ आप उसको देखें तब तक गायब हो जाए अगर वही चीज हजार किलो मीटर पर गंटे के हिसाब से चलने लगे तो साइद आपको ना दिखेंगे मतलब यह कि अगर कोई भी पिंडो लेकिन उसका अगर वेग बहुत जादा है तो हम उसको नहीं देख पाएंगे लेकिन प्रकास की चाल कितनी होती है प्रकास की चाल होती है 3 x 10 to the power 8 मीटर पर सेकेंड यानि अगर हम इसको किलो मीटर में बढ़ लेंगे तो कितना हो जाएगा 3 x 10 to the power 5 किलो मीटर पर सेकेंड यानि यह लगवग होगा 3 लाख किलो मीटर पर सेकेंड यानि कि जो प्रकास है वो ए के दो देख सकते हैं लेकिन जो इतने की बैघद में कितना चले profits तो ऐसे थर मोन है चाहिए तो यानि ऐसे है कि अब निकल लिएगा, पता ही निचे लगा, देखी नहीं पाएंगे उसको, यह प्राकास की स्पीड बहुत जादा होती है, तो प्राकास अगर कोई पूछे, बीजी बील है, तो प्राकास को देख नहीं पाते हैं, ठीक है, हम जो उसके रिफलेक्शन को देख साड़ देखब नहीं मैंने मौन प्राföरू। हवा सके रिचे टूछेड़ तो पूछे लॉटरे के लिचे सिर्फSका है, प्रफदीत। नहीं है, प्राव लाध़। अब हमको पढ़ना है गोली दरपड से प्रकास का परावर्तन सबसे पहले तो हम यह जानेंगे कि परावर्तन होता क्या परावर्तन तर्म को हम जानेंगे पहले अफ छूर्फ रिफॉक सन क्या होता है तो देखें अगर हम 6 можете फाल समझे में अपने लिए सुन होता है ना कि कि टक्रावि और टक्राव करके वापस चलिय हो तो यह होता है हमारी दिफॉलेक्शन अब हम इसको ऐसी भाशा में समझेंगे अपने पढ़ने की ठीक के detailed ऐसा है कि जिस प्रका सुऩिकरा पर नौजा है रपर नौजाने का वह एक मतलब है कि जैसे मालीज है कि हमने लिए या सी शाली ठीक है झीशे पर किसी भी तरफ पालिष और अगर हम उसके प्रकास डालें तो क्या होगा प्रकास आर पर चला जाता है लेकिन वही सीशा अगर दूसरे तरफ हम क्या कर दें सीशे के दूसरे तरफ बोला जाता है कलई क्या बोला जाता है कलई अगर हम सीशे के दूसरी और क्या कर दें कलई कर दें यानि कि बंद कर द चिकनी दार होने चाहिए और पालिस दार होने चाहिए चिकना होने के लिए क्यों कि टकराएगा तब चिकना होने के नाते उसका क्या होगा रिफ्लेक्शन होगा तो प्रकास की किरण का किसी माध्यम से टकरा करके उसी माध्यम में वापस चले जाना क्या कहलाता है प्रकास का परावर्तन कहलाता है ठीक है जो किरण गिरती है हम इसको क्या बोलेंगे आपतित किरण आपतित किरण जो किरण लोटती है चुकि परावर्तित हुई है तो हम इसको क्या बोलेंगे परावर्तित किरण ठीक है इसको हम क्या बोलेंगे परावर्तित किराड़ बीच में जो बिंड उजिस बिंड उपर आकर के अप्तित किराड़ गिरी है हम इस पर क्या करते हैं एक लंब खीच लेते हैं जिसको हम क्या बोलते हैं अभी लंब बोलते हैं यह लंब कैसा होगा यह जो तल है जिस तल है हम इसको बोलता है अभिलंब अब चीज़ हो रहा है यह हमारे ना दूकोंड बन रहे हैं यह यह एक यह तीक है एक अभिलंब और आपतित किरण के मर्द्र और यह कुझा को जो है अपतित किरण है और अबिलंब है इसके बीच के कोण कोम प्रदर्शित करते हैं I से और इसकोम क्या बोलते हैं आपतन कोण इसकोम क्या बोलते हैं आपतन कोण यह हमारे जो है परावर्तित किरड है और यह हमारा क्या है अभिलंब है इसको हम प्रद्यसित करते हैं आर से और इसको हम क्या बोलते हैं परावर्तन ओड ठीक है यह हमारा हो गया परावर्तन परावर्तन का मतलब क्या कि किरण टकलाई सता से ठीक है पालिजदार और चिकनी सता से टकलाई और फिर उसी उसी मार्द्य में क्या हो गई वापस हो गई reflection या परावर्तन अब हमारा आता है कि परावर्तन के नियम होते है परावर्तन के नियम देखे, reflection के दो rule होते हैं, पहला क्या होता है पहला rule हमाला होता है देखे क्या क्या चीज, आपतित किरण, अभिलम और परावर्तित किरण तीनो एक ही तल में होते हैं, इनको हम क्या कहेंगे आपतित किरण आपतित किरण अभी लंब तथा परावर्टित किरण तीनो एक ही एक ही तल में होते हैं पहले हम इसको समझेंगे कि एक ही तल में होने का मतलब क्या है जैसे माली जेना, ये अगर हम ऐसे कहें ये हमारी माल लिजे ये क्या है हमारी आपतित किरण ये तीनो ऐसे है ठीक है ये क्या है हमारी आपतित किरण ये क्या है अभी लंब और ये क्या है परावर्टित किरण अगर हम तीनो को कहें एक ही तल में होने का क्या मतलब कि देखे यह तीनों हमेसा ऐसे होना जाए जैसे हम न तर्म में होना मतलब टीनों सीध में यह न कि दो ऌप ichi कि और यह पर आवद तर करें चाहिए यह लोगे यह क्वी इस नियम नेंकर चलें लूदफिशने में डूसरा नियम क्या का अधार उनकर फलसरा नियम अपतन कोड बराबर होता है हमेशा और हमेशा किसके परावर्द्थन कोड के हैं पर जा हमने लिख दे किया आपन कोड को हमिने किस से प्लद रथित कि आई से तो हम क्या लिख देंगे कोड़ आई बराबर कोड़ आर है ठीक है दो नियम हो गया परावर्तन के अब हमने तु जाना अभी परावर्तन अब हम परावर्तन पढ़ेंगे गोली डरपड़ से आप क्या करिएगा वीडियो को पूछ करके और इसको नोट कर लिजेगा अब हमको पढ़ना है दरपड से परावर्तन रिफ्लेक्शन बाई मीरर ठीक है दरपड से परावर्तन तो सबसे पहले हम यह जानेंगे कि दरपड होता क्या है तो हम सब सब्सक्राइब करेंगे छोटी छोटी चीजहों को दरपड क्या होता है एक कांच काश कोखला गोला ठीक है ना किसी कांच के खोखले गोले के एक भाग के ठीक है ना अगर दूसरे और हम क्या कर दे कलही कर दे तो इसको हम बोलेंगे दरपड मतलब यह पूरा हमने क्या किया इसका इतना पार्ट हमने क्या किया इसका इतना पार्ट ना हमने काट करके निकाल लिया ठीक है और इसके एक तरफ हमने क्या क यह हमारा दरपड हो गया ठीक है अब हम कुछ टर्म जानेंगे इसके परिभाशा के बारे में पहला हमारा क्या है पहला हम देखेंगे वक्रता केंद्र पहले हम दरपड के कुछ परिवास आए जानेंगे कि वक्रता केंद्र क्या होता है वक्रता त्रिजिया क्या होती है पहले हम जानेंगे वक्रता केंद्र वक्रता केंद्र दरपड का वह बिंडु है जिस खोखले गोले से वह काट करके निकाला गया है उसका जो केंद्र मतलब यह देखे समझने की कोशिज करिएगा यह जो खोखला गोला है इसका केंदर तो होगा कहीने कहीं पर तो यह जो दरपड है अगर हम इसको इतना निकाल लिए तो जाहिर सी बात है कि यह इसी गोले का पार्ट है तो जहां पर इसका केंदर होगा वही इस दरपड का क्या संटर्स होता है हम उसको क्या बोलेंगे इस दरपड का क्या बोलेंगे बैलक करता केंदर बोलेंगे अब अम लिखेएगे वकरता थिर्ज्य यह और तोए लौक ऑठके 106 уже किए अ हो छोड़े क्यों के लिए एक पॉइंट हो रहा इसके पहले यह पॉइंट लेते हैं दुरू उसके बाद हम बगता तिज्य देखेंगे दुरू क्या होता है किसी भी दरपड में अगर यह मालीज हमारा क्या है दरपड़ किसी दरपड का जो मीड पॉइंट है मीडियम हम इसको क्या बोलेंगे पोल या फिर दुरू ठीक है अब यह जो वक्ता केंडर होता है मिसको प्रदशmber किससे करते हैं सb सेंटर आप कर वेचर ठीक है ना इसको हम सिसे प्रदशित करते हैं तो हमारा कि और सी तो अब अब बग्त तरपड के केंद्र तथा पूल से जाने वाली सीधी रेखा उस दरपड की क्या होती है वक्कता तरपड के लिए कि दरपड के केंद्र और फोकस इन दोनों से हुकर जाने वाली सीधी रेखा जो होती है वो क्या कहलाती है दरपड की वक्करता त्रिज्या कहलाती है अब क्या होगा अब हम जानेंगे फोकस किसी दरपड का फोकस क्या होता है देखे दरपड का फोकस जी होता है प्रकास की किरने दरपड से टकराने के पस्चात सबीक्राएं से चोक्य कृति यहां से टकी यहां पर Formula यह तो आर पार तो इसको जाना कें सब्सक्रों कर्का यह किरने तो लोटकिंट यह किनल आए가 चली गई इसको करम किया ऑपतित और इसको किया बोलें यह परावर्तित किनल तो कि कि यहां यहांसे टकार करके जब वापिस चली गहीं इस बीले दूशार डियान डीज schwierig कि यानि कि आपतित किरण डरपढ से टकराने के पस्चाथ जिस बीन उसे गूजर ति है वहWhat इस दरपण का क्या होता है focus बिन्द होता है वह क्या होता है उसको किसे प्रदशित करते हैं एप में टर्म और आपको जानना होगा इसमें किमाली जैंप में तो देरपण में जो हमारी चीज से यफ की दूरी होती है इसी को यफ और पी की दूरी के क्या होती है बराबर होती है मतलब यह कि वक्रता केंद्र और फोकस के मद्दी की जो दूरी होती है वह फोकस और दुरू के मद्दी की दूरी के क्या होती है बराबर होती है ठीक है तो यहां से हमारा अब यह दे दरपन के बारे में कुछ है छोटी मोटे फार्मूले पढ़ लेते हैं कि अब दरपन से परावर तल पहले हम यह देखेंगे कि दरपन में दो प्रकार के हमारे पास दरपन होते हैं एक होता है और तल दरपन और एक होता है हमारा उत्तल दरपन तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे और तल दरपन आत तल दरपन ओतल तल दरपन हमारा क्या होता है है एसा दरपन जिसके उभरे भाग पर किसके उभरा वाग पर यह देखें यह थावगा ह सब्राइगहां पार्ट तो उभरे वब पार्ट पर कल्लाई की वह पालिस किया उवगा creating तो यह हमारा कॉन सा दरपड होगा ओतल दरपड जरा एक चीज़ ध्यान देजिए इसमें अगर कोई किनाड ऐसे टकराएगी न तो यहांसे क्या हो जाएगी वापस होगी इसको हम यह कियाद करने का तरीका बता रहें कि कौन सा दरपड जो है ओतल होता है ओतल की अंग्रेज और उतल दरपड उतल दरपड का क्या होता है कॉन्वेक्स मिरर इन दोनों के देखिए इन दोनों का अंतर हम एक जैसे बना सकते इन दोनों को चाहाओ तो ऐसे भी बना के किया जा सकता है या फिर इस इन दोनों को हम बताएंगे ताकि कंफ्यूजन दूरू देखिए जिसम यह का मतलब क्या होता है गुफा यह जराशी अंदर है गुफा के टाइप में तो इसमें अगर टकर आया और गुफा से वापस चला गया तो यह कौन सा मीरर है कौन के मीरर क्या है जिसके डबे हुए पार्ट पर कलही किया अब देखें इसको दोनों तरीकों से तो यह दबा ह पढ़ें कान्वेक्स मिरर हों गई यह वाले ठीक है इसपर वी देखेंगे की रण यहाँ पर आएगी टकरा करके क्या होगी कि रण आप रहा करके क्या होगी वापस चली जाएगे ठीक है तो यह हमारे कौन से दर्पड होगे आतल लापड और उत्तल द्थरपड अब पहल झाल